खड़े होकर पानी पीने वाले के बाल जंदी सफेध हो जाते हैं अगर हर वक्त हाट थंडे रेते हैं तो ये बदन में खोन की कमी की अलामत है चाबलों के उपर से पानी पीने वाले का पेट भार आ जाता है चेहरे को पानी से गीला करके फिटकरी से हलका सा मसाज करो दाने खतम हो जाएंगे अगर आप खुद को पौब में सफर करता देखें तो समझ जाएं कि बहुत जल्द घर में दौलत आने वाली है रोटी को चबाकर खाने से तभी पैट से गैस की पदबू नहीं आएगी मोटी औरत की नाफ में लीमू का रस डाल दो हफ़ते में वजन कम हो जाएगा फिटकरी के उपर अंडे के सफेदी लबा कर मुँपर मसल दो चुर्णियां फ़तम हो जाएंगी कोबी पकाते लक्त इसमें रोटी का छोटा सा टुकड़ा दाल दिया जाए तो पूरे घर में कोबी की बदबू नहीं फेलेगी बदन पर बुड़ाबे के आसार नमुदार होने लगे तो हफ़ते में दो बाद मचली खाया करो और अनार का जूस पिया करो रोज नहार मुदार अजवा खजूर दूट के साथ खाने से चहरा हमेशे जवान रहेगा मचली खाने से इनसान की जिन्द चमकदार हो जाती है बास मर्दों और ओरतों की आँखों से पानी बेता रहता है वो बादम की गीरियां रोजाना रात को पानी में धिगो दें और नहार मुद छील कर खा जाए नहार मुद भीगे बादम खाने से दिमाव और दिल तापतवर हो जाता है सुस्ती और मोटापा फटम होता है जिल्द हमेशे जवान नज़र आती है याद रखिए अफरोट खाने वाले लोगों का पॉलिस प्रोल लेवल नॉन्मल रहता है अगर पाल ज़्यादा ज़रने लगें और सरकी रंगी नज़र आने लगें तो मचली के ऑईल बाले कैपसल लेगर एक कैपसल डंगी में मिलातर पालों में लगा दो इससे बाल धरना रुक जाएंगे